हेलो फ्रेंड्स, जिस तरह से मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं आपको charging section के हर वीडियो जो कि अलग अलग आईसी को लेकर मैं बनाया है उसका एक एक वीडियो मैं आपको डेफिनेटली दूंगा। तो सबसे पहले हमने जो एक चार्जिंग का वीडियो बहुत पहले, आज से तकरीबन पाँच छः महीने पहले एक एम टी के का मैंने दिखाया था, जो कि एक एफ एन सीरीज़ का आईसी था और जो कि एम टी के के अंदर यूज़ में लिया गया था। और अभी रिसेंटली मैंने एक बी क्यू पच्चीस छः सौ एक एक CHARGING IC जो आपको दिखाई, जो कि मीडियाटेक के फ़ोन के अंदर भी यूज़ में ली जाती है और यही आईसी आपको क्वालकॉम के फ़ोन में भी देखने को मिलेगी, यानी कि ये दोनों जगह पे बी क्यू सीरीज़ का आईसी जो है वो यूज़ में लिया जाता है। तो आज हम बात करने वाले हैं सैमसंग की। एक्चुअल में सैमसंग कंपनी जो है वो पहले से लेके अब तक अपने बोर्ड के अंदर काफ़ी सारे चिपसेट का अलग अलग यूज़ करता आया है। यानी कि सैमसंग के अंदर आप देखो तो उसमें आपको एस पी डी आई सी यानी कि स्पेक्ट्रम आईसी भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा एम टी के आई सी भी आपको देखने को मिलेगा, क्वालकॉम आईसी भी आपको देखने को मिलेगा जो कि सैमसंग के बोर्ड यूज़ करता है। इसके अलावा सैमसंग की खुद की एक्साइनोस सीरीज़ है और एक्साइनोस सीरीज़ के अंदर <clears throat> उसकी जो आईसी आती है वो एस एम सीरीज़ से स्टार्ट होती है, या तो एस एम सीरीज़ की आईसी होती है या तो एस टू एम पी यू करके कोई नाम होता है उसका। तो इस तरह की आईसी जो है वो सैमसंग खुद की कंपनी की यूज़ करता है, यानी कि ये मेड बाय सैमसंग ही होती है। अदरवाइज़ वो मैंने आपको जैसे बताया कि उसमें स्पेक्ट्रम, एम टी के, क्वालकॉम इस तरह के चिपसेट भी वो यूज़ करता है। अगर सैमसंग के मॉडल के अंदर एम टी के आई सी लगा हुआ है तो उसमें जो फॉर्मूला लगेगा वही अपना वी सी डी टी वाला और चार्ज एल डी ओ वाला, और वही जो पैटर्न है वो आपको देखने को मिलेगा जो कि एम टी के का पैटर्न है। दूसरा पैटर्न क्वालकॉम का भी उसमें हो सकता है। एस पी डी तो हालांकि अभी के बोर्ड में आपको नहीं दिखेगा, लेकिन पहले काफ़ी सारे बोर्ड ऐसे थे सैमसंग के अंदर कि जिसके अंदर आपको S P D I C भी देखने को मिलता था। तो कहने का मतलब कि सैमसंग एक ऐसी ब्रांड है कि जो हर तरह के चिपसेट जो है वो यूज़ करती है, जिस तरह का उसका फ़ोन होता है। यानी कोई महंगे फ़ोन के अंदर वो महंगा वाला चिपसेट यूज़ करता है तो कोई के अंदर सस्ता वाला चिपसेट भी वो यूज़ करता है, यानी कि हर तरह के चिपसेट को यूज़ करके सैमसंग जो है अपनी सर्किट को प्रेजेंट करता रहा है। और मैंने जैसे बताया आपको कि अगर आप जो है वो एक पैटर्न पे अगर आप देखोगे तो वो पैटर्न अगर आप समझ लोगे तो रिपेयरिंग जो है वो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगी। क्योंकि चार्जिंग के अंदर हमने देखा कि एमटीके का पैटर्न अलग है, क्वालकॉम का पैटर्न अलग है, और क्वालकॉम का जो मैंने आपको बी क्यू पच्चीस छः सौ एक, हालांकि मैंने ये एक ही डायग्राम अभी रखा है इसके अंदर, क्योंकि एक्चुअल में इसकी बहुत सारी चिपसेट अलग अलग है क्वालकॉम के अंदर यूज़ में ली जाती है, लेकिन ज़्यादातर पिनें जो है उसमें मैच होती है, कुछ कुछ पिनें जो है वो थोड़ा डिफरेंस आपको दिखेगा। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें जो है मैं कोर्स में वीडियो में मैं मेरे डाल चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको एक एक चिपसेट जो है वो मैं दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे आज हम स्टार्ट करने वाले हैं जो कि एक सैमसंग का फ़ोन है, यानी कि सैमसंग का j700f ये मॉडल मैंने लिया हुआ है यहाँ पे। और इसके अंदर हम देखें तो यहाँ पे एक SM5703 ये आईसी यूज़ की गई है, और ये आईसी सिर्फ यही फ़ोन में नहीं, सैमसंग के काफ़ी सारे सेट के अंदर, जैसे जे टू हो गया, जे फाइव हो गया, ऐसे कई सारे सेट के अंदर ये वाली आईसी जो है वो आपको देखने को मिलेगी, जो कि इसकी बहुत ही कॉमन आईसी है सत्तावन जीरो तीन फाइव सेवन जीरो थ्री। तो ये एस एम सीरीज़ का आईसी है, यानी कि एक्साइनोस की अपनी खुद की आईसी है, और इसको आज हम समझने वाले हैं। तो यही मुझे आपको बताना था, और अब हम इसको स्टार्ट करते हैं कि ये आईसी के अंदर जो है charging section है वो किस तरह से काम करता है। यानी कि जैसे हमने एमटीके और क्वालकॉम की पैटर्न देखी, जिन बंदों ने अभी ज्वाइन किया है और जिन्होंने आगे की नहीं देखी है, तो वो प्लेलिस्ट में जाके charging section ओके करेगा। तो charging section के अंदर आपको वन बाय वन एक एक पहले से लेके अभी तक के जितने वीडियो मैंने डाले हैं वो सब वन बाय वन आपको दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। और अगर आप पहले से देखते हो तो ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आएगी, अदरवाइज कुछ चीज़ें आपको समझ में आएगी, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आएगी, क्योंकि अगर आपने पहले से पैटर्न देखा है तो आपको बहुत ही ईजीली समझ में आएगा। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जो लोग नए अभी अभी ज्वाइन हुए हैं या मतलब जिन्होंने अभी अभी सब्सक्रिप्शन किया है, सब्सक्राइब किया है मेरी चैनल को, वो पहले से charging section के वीडियो देखेंगे तो उन्हें देखने का मज़ा और आएगा। और अगर आप बेसिक से देखते हो, यानी कि कंपोनेंट का भी आप समझते हो, तो और ज़्यादा देखने का मज़ा आएगा, क्योंकि कंपोनेंट के अंदर जो दूसरे, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को ये लगता है जो पाँच साल से दस साल से काम कर रहे हैं, यार हमको तो कंपोनेंट के बारे में सब पता है, लेकिन मैंने ऐसे ऐसे बंदे भी देखे हैं कि जो दस दस पंद्रह पंद्रह साल से काम करते हैं, लेकिन कंपोनेंट का जो डिटेल में नॉलेज होना चाहिए वो उनके पास शायद नहीं होता है, कोई कोई लोगों के पास। तो मैं ऐसा नहीं कहता हूँ कि मैं मैंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ दिया है या जो है वही दिया है मैंने, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि अगर आप एक वीडियो देखते हो तो उसमें से शायद एक आध चीज़ ऐसी निकल जाए कि जो आपको पता नहीं हो पहले और बाद में पता चले, तो ऐसी सब चीज़ें जो है वो आपको कुछ ना कुछ नया दे के जाएगी। तो <clears throat> कोशिश करिए कि basic electronics से वीडियो आप स्टार्ट करिए और उसको समझिए।
basic electronic है, फिर basic electronic के बाद दूसरा मैंने सब्जेक्ट रखा है वो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक रखा है। उसके बाद मैंने charging section स्टार्ट किया है और फिर मैंने कुछ कुछ सेक्शन के जैसे डिस्प्ले वगैरह के भी कुछ वीडियोस जो है वो अंदर रखे हुए हैं। लेकिन अगर आप प्लेलिस्ट वाइज देखोगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो हमेशा चैनल के अंदर जाके प्लेलिस्ट को ओपन करके वहाँ से अगर आप वीडियो देखोगे तो लाइन टू लाइन आपको वीडियो दिखेगा कि जो है वो सीक्वेंस के अंदर मैंने रखा है, तो वो आपको समझ में आएगा। खैर ये सब बातें तो होती रहेगी। हम लोग स्टार्ट करते हैं ये charging section. तो दोस्तों जब भी हमें कोई भी charging section ढूंढना होता है तो सबसे पहले हम जो वर्ड टाइप करते हैं वो होता है वीबस। यहाँ पे मैं वीबस को टाइप करता हूँ और यहाँ पे मैं देता हूँ नेक्स्ट। तो जहाँ जहाँ पे भी वीबस होगा वहाँ हमें लेके जाएगा। ये वीबस आया है इस आईसी के अंदर, लेकिन हमें जाना है चार्जिंग कनेक्टर पर। तो हम यहाँ से सीधा चार्जिंग कनेक्टर ढूंढेंगे कि हमारा जो यूएसबी कनेक्टर है वो कहाँ जा रहा है, क्योंकि वहाँ से जो है हमें सीधा लाइन मिल जाएगा। इसको हम नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे जब तक कि चार्जिंग कनेक्टर नहीं आता है। तो देखिए ये यूएसबी कनेक्टर ये आ गया। दोस्तों सैमसंग का जो ये फ़ोन है, सैमसंग के काफ़ी सारे सेट के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा कि जो नीचे की पीसीबी होती है जनरली वो इस सेट में नहीं है। मतलब इसमें जो बोर्ड रहता है वो ऊपर से नीचे तक पूरा कनेक्टेड बोर्ड रहता है, यानी कि जो चार्जिंग कनेक्टर है वो किसी बेल्ट के द्वारा, क्योंकि इसके पहले जो हमने डायग्राम देखा था बीक्यू सीरीज़ का, उसके अंदर मैंने आपको चीज़ दिखाई थी कि जो लाइनें होती है वो बी टू बी कनेक्टर में से स्टार्ट होती है, यानी कि अपर बोर्ड में से। लेकिन एक लोअर बोर्ड होता है जिसे हम सब पीसीबी कहते हैं या सब बोर्ड कहते हैं, वो सब बोर्ड इसमें यूज़ नहीं किया जाता है। कुछ सेट ऐसे हैं सैमसंग के जिसमें आपको पूरा बोर्ड एक साथ मिलेगा, यानी कि ये जो हमने मॉडल लिया हुआ है सैमसंग j700, तो इसके अंदर भी आपको जो बोर्ड है वो अलग से नहीं दिखेगा। यहाँ पे ये पूरा बोर्ड जो है ऊपर से नीचे तक पूरा कनेक्टेड रहता है और इसका जो चार्जिंग सॉकेट है वो यहाँ पे नीचे लगता है। तो ये है इसका यूएसबी कनेक्टर या चार्जिंग सॉकेट जो भी आप बोले। तो आप वीबस लिखोगे तो यहाँ पे लेके आएगा आपको। अब यहाँ पे हम देखें तो वीबस वीबस की जो लाइनें हैं, वैसे यहाँ पे आप इस कनेक्टर के अंदर देखोगे तो इसमें तेरह पिनें दिखाई है, लेकिन एक्चुअल में ये लोग जो है वो काउंटिंग जो करते हैं तो उसमें जो आपके बाद बाकी के जो पॉइंट होते हैं, यानी कि जब आपका चार्जिंग सॉकेट जो लगता है उसमें जो कुछ पिनें हॉल के अंदर सेट होती है जो कि उसकी पकड़ के लिए बनाई गई है, तो वो सारी चीज़ों को वो लोग ग्राउंड में दिखाते हैं तो या एनसी में दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे इसको ग्राउंड एनसी किया हुआ है। तो ऐसी बहुत सारी पिनें होती है, लेकिन जनरली जो हमारी पिनें होती है वो पांच पिनें होती है, जिसके अंदर क्योंकि इसके पहले का जो हमने डायग्राम देखा था, मैंने सबसे पहले जो डायग्राम दिखाया था वो उसके अंदर मैंने ओटीजी सपोर्ट वाला दिखाया था, यानी कि वो जो एमटीके का मैंने चौपन जीरो पाँच या ऐसा कोई आईसी मैंने लिया था जिसके अंदर ओटीजी सपोर्ट था, वहाँ पे आईडी की लाइन का यूज़ किया जाता है, यानी कि हम इसके नीचे ओटीजी लगा सकते हैं, ऐसा हमने एक फ़ोन लिया था। दूसरा फ़ोन जो हमने देखा बी क्यू पच्चीस छः सौ एक जो हमने आईसी दिखाई मैंने, तो उसके अंदर यहाँ पे उसका कोई यूज़ नहीं था, यानी कि ओटीजी जो है वो सॉफ्टवेयर से सपोर्टेड था, तो यहाँ पे उसका कोई रोल नहीं था।
और इस फ़ोन के अंदर हम देखेंगे तो यहाँ पे डी एम डी पी की लाइनें भी है जिसका यहाँ पे यूज़ किया जाता है। देखिए यहाँ पे U M I C D N D P और M U I C I D, ये जो तीन लाइन है, क्योंकि एक होती है हमारी पॉजिटिव, एक होती है ग्राउंड, इसके अलावा भी बीच में तीन पिनें जो होती है, जो यहाँ पे इस फ़ोन के अंदर हम देखेंगे कि इसका भी यूज़ होता है और इसको यूज़ कैसे होता है इसका ये हम आगे चल के देखेंगे। फिलहाल मेरा कहने का मतलब ये है कि ये हमारा जो है वो यूएसबी कनेक्टर है, उसकी पांच पिनों में से एक नंबर की जो पिन है वो उसकी प्लस की लाइन लाइन है, यानी कि प्लस की पिन है, जहाँ पे हम चार्जर जब हम इंसर्ट करेंगे तो उसमें से फाइव वोल्टेज यूएसबी जो है वो यहाँ से निकलेगा, वो जाएगा एक कॉइल के अंदर, यानी कि एक यहाँ पे इंडक्टर कॉइल रखी हुई है जो कि एक नॉर्मल कॉइल है, और वो नॉर्मल कॉइल में से होकर यहाँ पे एक और रखा है कैपेसिटर, जो कि यहाँ पे एक कैपेसिटर यूज़ किया गया है जो कि थाउजेंड नैनो फेराडे का है। अब थाउजेंड नैनो फेराडे को आप कन्वर्ट करके भी लिख सकते हो, यानी कि अगर इसको माइक्रो फेराडे में कन्वर्ट करोगे आप तो ये वन माइक्रो फेराडे हो जाएगा, क्योंकि थाउजेंड का हम कन्वर्ट कर सकते हैं तो ये थाउजेंड नैनो फेराडे है, उसको वन माइक्रो फेराडे भी हम बोल सकते हैं। तो ये वन माइक्रो फेराडे का कैपेसिटर जो यहाँ पे यूज में लिया गया है, जिसको यहाँ पे फिल्ट्रेशन के लिए ग्राउंड किया गया है, और थर्टी फाइव वोल्ट यहाँ के पे इसकी कैपेसिटी है, यानी कि काफ़ी हैवी वैल्यू का है, जो कि बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज तक ये लोड सहन कर सकता है। और ये सप्लाई जो है यहाँ से आउटपुट हुई है, जहाँ पे लिखा है वी बस 5.0 आई एफ ऐसा लिखा हुआ है। यहाँ से ये सप्लाई जो है वो हमारी आउट होगी, और ये सप्लाई कहाँ जाती है ये भी हम साथ साथ में देख लेते हैं, क्योंकि ये डायरेक्ट देखिए यहाँ पे जा रही है, यानी कि इस आईसी के अंदर आ रही है। और इस आईसी के अंदर आप देखोगे तो ये आईसी के अंदर यहाँ पे दो कैपेसिटर लगे हुए हैं जो कि फिल्ट्रेशन के लिए रखे हैं, और ये लाइन जो है सीधी यहाँ से वी बस करके यहाँ पे जा रही है। तो इतनी चीज़ें हमने देख ली, पहले हम इतना बना लेते हैं, यानी कि इतना ड्राइंग हम कर लेते हैं, फिर हम आगे की सर्किट जो है उसको समझते हैं। तो यहाँ पे हम पहले ये आईसी बना लेते हैं कि जो हमारी आईसी है, ये मैंने आपको जैसे बताया कि सत्तावन जीरो तीन ये एक आईसी की है, और ये हो गया हमारा चार्जिंग कनेक्टर जिसके अंदर V bus, D M, D P, I D और ग्राउंड, ये इतनी पांच लाइनें हैं। उसमें से एक लाइन जो है हमारी निकली, उसके अंदर एक लगा था इंडक्टर कॉइल, और इंडक्टर कॉइल के बाद ये लाइन के अंदर एक लगा था कैपेसिटर, और ये लाइन के अंदर दो कैपेसिटर और लगे थे, और फिर बाद में ये लाइन जो है ये अपनी आईसी के अंदर जा रही थी। तो इतनी चीज़ हमने देखी। ये आईसी की कौन सी नंबर पे जा रही थी, ए थ्री और ए फोर पे। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, ये इसका हो गया ए थ्री और ए फोर। तो इतनी जो लाइन है वो हमने यहाँ पे देख ली और इतनी लाइन हमें समझ में आ गई। दोस्तों अब इस आईसी के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। तो ये जो आईसी है, ये इसको मैं थोड़ा छोटा करता हूँ ताकि इसका पूरा नाम जो है इसको आप देख सको। तो देखिए यहाँ पे आ गए हम ये आईसी के नीचे और इसमें थोड़ा और छोटा करते हैं हम। तो ये है इसका पूरा नाम और यहाँ पे लिखा हुआ है I F P M I C और उसके ब्रैकेट में लिखा गया है M U I C plus charging plus fuel gauge plus buck plus L D O. यानी कि इस आईसी के अंदर काफ़ी सारी सप्लाई जो है वो दी गई है, यानी कि ये सिर्फ चार्जिंग आईसी नहीं है, इसमें और भी आईसी है। तो और भी आईसी के अंदर, इसके अंदर और क्या-क्या फंक्शन है उसको हम एक एक करके समझते हैं। इसका नाम बताया गया है यहाँ पे I F P M I C, यानी कि अगर आप सैमसंग के डायग्राम के अंदर देखोगे आप तो चार्जिंग आईसी का नाम जो है वो I F P M I C लिखा जाता है। और I F P M I C इसको क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे फंक्शन होते हैं। और एक बंदे ने मुझे पूछा था कि ये सर पी एम आई क्या होता है और पी एम आई सी क्या होता है, तो ये थोड़ा उनके लिए कंफ्यूजन था। और काफ़ी सारे लोगों को मैंने देखा है कि P M P M I, P M P M I में इतना कंफ्यूज हो जाता है लोग कि एक्चुअल में वो समझ नहीं पाते हैं कि कौन सी पी एम है कौन सी पी एम आई है। तो ये सब झंझट में पड़ने जैसा नहीं है, क्योंकि ये P M P M I C ऐसा कुछ याद आप रखोगे तो आप डेफिनेटली कंफ्यूज होगे। एक चीज़ आपको नॉर्मली समझना है कि कोई भी आईसी होती है जिसके अंदर सप्लाई जाती है और वो अलग-अलग सप्लाई निकालता है तो वो पावर आईसी है। और ये मैं नहीं बोलता हूँ, ये कंपनी बोलती है। यानी कि आप देख लोगे तो ये पी एम आई सी ही है, इसको पी एम आई बोलोगे तो ये आपकी गलती है, क्योंकि ये पी एम आई नहीं है। पी एम आई एक डायग्राम के अंदर नाम दे दिया पी एम आई, तो आपने उसको पकड़ लिया कि ये पी एम आई है, तो ऐसा नहीं है, ये सारी की सारी पी एम आई सी है। और पी एम आई सी जो होती है वो कोई भी एक सप्लाई या दो सप्लाई या दस सप्लाई या बीस सप्लाई इंटर लेती है और उसके मुताबिक वो आउटपुट सप्लाई जनरेट कराती है। तो ऐसी सारी आईसीओ को पी एम आई सी बोला जाता है, यानी कि पावर मॉड्यूलर जिसे हम कहते हैं। तो ये भी एक तरह की पावर आईसी है, लेकिन मेन पावर आईसी हम ऐसा बोल सकते हैं कि मेन पावर आईसी नहीं है, ये सेकंड पावर आईसी है। क्योंकि मेन पावर आईसी वो होती है, उसको याद रखने का आपको सिंपल तरीका बता देता हूँ कि जहाँ पे आपकी पावर ऑन ऑफ की हो, यानी कि जहाँ से आपकी बूट सीक्वेंस स्टार्ट होती हो, ऐसी आईसी को हम मेन पावर आईसी बोलते हैं। बाकी जितनी भी आईसी है वो सब सारी की सारी सेकंड पावर आईसी है, यानी कि वो एक भी हो सकती है, दो भी हो सकती है। कई सारे फ़ोन के अंदर आपको चार या पांच पावर आईसी भी देखने को मिल सकती है अलग अलग, जो कि अलग अलग सेक्शन के लिए पावर बनाने के लिए अलग अलग आईसी आपको देखने को मिल सकती है। तो ये पीएम पीएमआई ऐसा सब कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी ने एक नाम दे दिया, उसको हमने पकड़ लिया, तो उसको पकड़ने की ज़रूरत नहीं है। हमें सिंपली एक समझना है कि जिसके अंदर पावर ऑन ऑफ की का फंक्शन हो, यानी कि जहाँ से हमारी बूट सीक्वेंस रन होती हो, वो हमेशा हमारा मेन पावर होता है। और दूसरी उसके अलावा जो भी है वो अलग अलग होती है। खास करके चार्जिंग के अंदर जो पीएम यूज में ली जाती है उसको हम डीसी टू डीसी आईसी बोलते हैं। और डीसी टू डीसी क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें एक डीसी टू डीसी मॉसफेट होता है जो बैटरी और आपकी वीपीएच लाइन के बीच में लगता है, यानी कि जो आपका चार्जिंग का सप्लाई बनेगा और वो जो मैंने पूरा इसके आगे के सेक्शन में जो मैंने आपको पूरा डीपली उसको एक्सप्लेन किया है, तो मैं यहाँ पे उसको दोबारा चर्चा नहीं करूँगा। लेकिन कहने का मतलब कि जो बाकी की आईसी है वो भी पावर आईसी है, उसको आप पीएम आईसी बोल सकते हो। ऐसा नहीं है कि उसको पीएम आई ही बोलना है या पीएम 660L है किसके अंदर, ठीक है, तो वो अलग हो गया, ऐसा कुछ नहीं है, वो सब एक ही है, उसके अंदर कोई डिफरेंस नहीं है। हमें ये चीज़ को है वो थोड़ा समझना चाहिए कि ये सारी की सारी जो होती है वो पावर आईसी होती है, क्योंकि इसका काम है पावर मैनेजमेंट करने का। तो ये सारी की सारी पावर मैनेजमेंट या पावर मॉड्यूलर जो भी हम बोलना चाहे उसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है उसको हम समझ लेते हैं कि यहाँ पे I F P M I C नाम लिखा गया है, इसके अंदर इतनी इतनी चीज़ें हैं जैसे मैंने आपको बताई। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एम यू आई सी की। तो एम यू आई सी क्या है? तो एम यू आई सी का मतलब होता है U S B switching I C, जो कि कोई कोई फ़ोन के अंदर आपको स्विचिंग CHARGING IC देखने को मिलेगी। हालांकि सैमसंग के अंदर ये एम यू आई सी का एक फंक्शन होता है, आईफोन के अंदर भी एक स्विचिंग आईसी होती है जिसे हम यू टू वगैरह कहते हैं। तो बहरहाल वो जब आएगा आईफोन का सेक्शन तब मैं आपको उसको डीपली समझाऊंगा, लेकिन फिलहाल ये यहाँ पे एम यू आई सी का यूज़ किया गया है जो कि एक U S B switching IC। अब U S B switching IC की ज़रूरत आपको एंड्रॉयड में ज़्यादातर नहीं दिखेगी, यानी कि अगर आप ओप्पो, वीवो, एम आई वगैरह के जो सेट है उनमें आप देखोगे तो वहाँ पे आपको एम यू आई सी का यूज़ जो है वो कहीं पे आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन सैमसंग के अंदर एम यू आई सी का यूज़ आपको देखने को मिलेगा। तो इसकी वजह क्या है, तो उसका थोड़ा बेसिक फंडामेंटल समझ लेते हैं कि एम यू आई सी क्यों यूज़ में ली जाती है, यानी कि यू एस बी को स्विचिंग कराने की ज़रूरत क्या है। तो जो भी सेट, जो भी मोबाइल ऐसा होता है कि जो अलग अलग मोड में फ़ोन जो है वो कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होता है, तो उसके लिए यूएसबी स्विचिंग आईसी की ज़रूरत पड़ती है। यानी कि आपका जो यूएसबी चार्जर है जहाँ पे लगता है, यूएसबी कनेक्टर है, उसको आप नॉर्मली लगाओगे तो आपका फ़ोन जो है वो चार्ज होगा। अगर कंप्यूटर के साथ उसको आप नॉर्मली अटैच करोगे तो वो आपका फाइल ओपन करेगा, यानी कि जिसको होस्ट मोड बोला जाता है। तो होस्ट मोड के अंदर आप क्या कर सकते हो कि आपको कंप्यूटर में से कुछ फाइलें या कुछ फोटोज़ या कोई वीडियो या कोई एम पी थ्री सॉन्ग कुछ भी आपको जो भी डालना है वो आप मोबाइल में डाल सकते हो या मोबाइल में से लेके कंप्यूटर में डाल सकते हो। तो इसको बोला जाता है होस्ट मोड। तो ये होस्ट मोड जो है वो आपका डायरेक्ट यूएसबी आप लगाओगे, आप आपके मोबाइल के अंदर से आप उसको यस दोगे, एक्सेप्ट दोगे, तो वो सीधा वहाँ पे एक्सेप्ट करेगा और आपका फ़ोन जो है वो कंप्यूटर के अंदर ओपन हो जाएगा, यानी कि फाइल मैनेजर उसका ओपन हो जाएगा और वहाँ पे आप जो फाइल है वो कॉपी कर सकते हो या पेस्ट कर सकते हो, जो भी करना है आप कर सकते हो। ठीक है, तो ये एक काम हो गया उसका। अभी उसी यूएसबी कनेक्टर के अंदर हमको फ़ोन को फ्लैशिंग मोड में कन्वर्ट करना है, यानी कि अगर हमको सॉफ्टवेयर करना है तो आपने देखा होगा कि सैमसंग के जो सेट होते हैं उनको डायरेक्टली आप फ्लैशिंग के लिए सीधा आप केबल लगा दोगे वो फ्लैश नहीं होगा, उसको आपको ओडिन मोड में डालना पड़ेगा, जिसको हम बोलते हैं डाउनलोड मोड। तो ये डाउनलोड मोड जो होता है तो ये एक अलग मोड हो गया, यानी कि ये फ़ोन जो है वो अलग अलग मोड के अंदर अलग अलग तरह से वो कनेक्ट होता है कंप्यूटर के साथ, तो उसको स्विचिंग कराना पड़ता है, यानी कि आप किस कौन से मोड में डाल रहे हो ये सीपीयू को पता होना चाहिए। आप उसमें फ्लैशिंग करने के लिए आपने उसको केबल लगाया है या आपने फाइल ट्रांसफ़र करने के लिए केबल लगाया है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो सीपीयू को पता चलनी चाहिए। तो ये सीपीयू को पता कब चलेगी, क्योंकि जब हम केबल तो एक ही जगह पे लगा रहे हैं, लेकिन अलग अलग मोड में जब हम अलग अलग तरह से लगाते हैं तो उसका स्विचिंग अलग अलग तरह से होता है और वो एक आईसी के द्वारा किया जाता है जिसको एम या स्विचिंग आईसी या यूएसबी स्विचिंग आईसी, इस तरह से अलग अलग फ़ोन के अंदर अलग अलग आपको नाम देखने को मिलेगा। हालांकि सैमसंग के अंदर यहाँ पे एम यू आई सी ही नाम यूज़ में लिया जाता है और ये एम यू आई सी का काम ये होता है जो मैंने आपको समझाया। तो एक इसका चैप्टर जो है वो खत्म हुआ। दूसरा नंबर चार्जिंग, सी तो चार्जिंग के बारे में पता है हमें, क्योंकि ये आईसी जो है वो चार्जिंग के सारे फंक्शन जो है वो यहाँ से ऑपरेट करती है। तो इसका एक काम ये हो गया कि ये यूएसबी स्विचिंग आईसी है प्लस ये चार्जर आईसी है। इसके अलावा प्लस एफजी, एफजी का मतलब है फ्यूल गेज। तो हमने जैसे देखा कि करंट सेंस सर्किट हमारी होती है और करंट सेंस सर्किट में से एक पावर आईसी को हम लोग जो हमारा पहले का पहला जो वीडियो था मेरा उसमें मैंने दिखाया था कि उसमें वीसीडीटी, चार्ज एलडीओ ये सारी चीज़ें जो है वो डायरेक्ट पावर आईसी से कनेक्टेड होती है। प्लस आपका जो करंट सेंस प्लस और करंट सेंस माइनस है तो ये दोनों पिनें भी कहाँ पे होती है, पावर आईसी से कनेक्टेड होती है। लेकिन यहाँ पे फ्यूल गेज का फंक्शन है जो ये पूरा का पूरा इसी आईसी में दिया गया है, यानी कि आपकी बैटरी का फ्यूल गेज कितना है, आपकी बैटरी कितनी भरी हुई है, वो भरी हुई है या खाली है, कितना परसेंटेज है, ये सारी चीज़ें यानी कि फ्यूल गेज, इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस कर चुके हैं तो मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा। लेकिन फ्यूल गेज का सिस्टम आपको पता है क्योंकि आपने वीडियो अगर आगे के देखे तो आपको मालूम होगा कि फ्यूल गेज क्या होता है। तो फ्यूल गेज जो होता है वो हमारी डिस्प्ले पे कब हमारा बैटरी में चार्जर लगा है, कितना परसेंटेज है, ये सारी चीज़ें जो है फ्यूल गेज से मैनेज होती है। प्लस इसमें कुछ बक सप्लाई अभी यूज़ की गई है, तो यहाँ पे कुछ अलग अलग कैमरा वगैरह के लिए भी बक सप्लाई जो है इस आईसी में सब बनाई गई, क्योंकि एक तरह की सेकंड पावर आईसी है कि जिसके अंदर से आपको बक और एलडीओ, यहाँ पे एलडीओ सप्लाई भी है। तो जैसे मेन पावर आईसी से अंदर, पावर आईसी के अंदर से हम लोग बक और एलडीओ सप्लाई जैसे बनाते हैं, वैसे इस आईसी के अंदर भी बक और एलडीओ सप्लाई जो है वो यहाँ पे बनाई गई है। तो ऐसी काफ़ी सारी जो चीज़ें है इसका फंक्शन जो है वो इस आईसी में रखा गया है, यानी कि अच्छी खासी पावर पैक पावर आईसी है एक कि जिसके अंदर बहुत सारे फंक्शन यहाँ पे रखे गए हैं। अब इतना हमने समझ लिया, अब हम करते हैं मेन टॉपिक की बात, क्योंकि अभी तक मैंने जो आपको दिया है वो इस आईसी का ओवरव्यू दिया है कि अलग अलग फ़ोन के अंदर हमने जैसे देखा एमटीके वगैरह में या क्वालकॉम वगैरह में सब जगह पे सिस्टम अलग अलग होती है। और मैंने जैसे आपको बतला बताया जैसे कि अगर आप उसकी पैटर्न को समझोगे, हर कंपनी की एक पैटर्न होती है और आप ये सैमसंग की पैटर्न है, हालांकि ये सैमसंग की ये प्राइमरी पैटर्न है, इसके बाद अलग अलग सेट के अंदर आपको थोड़ी थोड़ी बहुत डिफरेंस आपको देखने को मिलेगी, यानी कि पैटर्न में थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है। तो ये सब चीज़ें जो है अगर हम समझ के काम करेंगे ये हमारे लिए बहुत ईजी हो जाता है। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो हमारी सप्लाई जो थी वो चार्जिंग कनेक्टर से निकल के यहाँ पे आई, इसमें दो कैपेसिटर लगे हैं और ये ए थ्री और ए फोर नंबर की पिन पे गई जहाँ पे लिखा हुआ है वी बस। तो दोस्तों यहाँ तक की कहानी जो है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है, यानी कि जो लाइन की बात करें हम तो चार्जिंग कनेक्टर से हमने देखा था कि उसमें ओवीपी सर्किट लगी हुई थी, लेकिन मैंने जैसे आपको पहले वीडियो में बताया था कि हर चार्जिंग आईसी के अंदर ओवीपी सर्किट तो ऑलरेडी होती है, क्योंकि जो हमारी ओवीपी सर्किट होती है वो अगर हमें चेक करना हो तो हमें क्या करना होता है कि जब हमारा वी बस यूएसबी जो भी होता है वो इन हो जाता है, तो वो इन होने के बाद सबसे पहली जो सप्लाई बनती है वो कौन सी बनती है, पीएमआईडी।
तो PMID जो है वो उसका एक्चुअल में OVP बाद का ही सप्लाई है, यानी कि एक तरह से वो OVP आपको आउटपुट दे रहा है, यानी कि ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन जो है इस आईसी के अंदर जनरली होता ही है चार्जिंग आईसी के अंदर। लेकिन कोई कोई कंपनियां बाहर अलग से OVP सर्किट रखती है, कोई कोई कंपनी नहीं रखती है। हालांकि इस सेट के अंदर OVP IC का यूज़ नहीं किया गया है। यहाँ पे सीधा डायरेक्ट जो चार्जिंग की सप्लाई है वो वहाँ पे एक बूस्टर को, सॉरी एक इंडक्टर कॉइल लगी थी और इंडक्टर कॉइल के बाद वहाँ पे एक कैपेसिटर लगा था और दो कैपेसिटर यहाँ पे लगी है। देखिए तो यहाँ से ये चार्जिंग कनेक्टर से लाइन आई, उसके अंदर एक लगा हुआ है आपका इंडक्टर, तीन लगे हुए कैपेसिटर, उसमें से एक वहाँ पे लगा था, यानी कि जहाँ पे मैं आपको लेके चलता हूँ वापस से, यहाँ से हम बैक चलते हैं। यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे लगा हुआ है, यहाँ पे एक लगा है ये इंडक्टर कॉइल, एक लगी है कैपेसिटर, और फिर ये लाइन आई है यहाँ पे इस आईसी के अंदर, यहाँ पे दो कैपेसिटर लगे हैं और फिर ये लाइन सीधा गई है इस आईसी के अंदर जो कि है SM5703, यानी कि SM5703, जिसका नंबर यहाँ पे दिया गया है U4004। तो ये एक आईसी है जिसकी एक और चौबीस नंबर, सॉरी कौन सी नंबर थी, ए थ्री और ए फोर, सॉरी, तो ये ए थ्री और ए फोर नंबर की पिन पे यहाँ पे ये सप्लाई जो है आपकी इंसर्ट हो रही है। तो यहाँ तक की कहानी हमने समझ ली, तो ये हमने यहाँ पे बना लिया। अब इसके बाद की सप्लाई, जैसे मैंने आपको बताया कि जब भी, भी आपका वीबस यूएसबी इन होता है तो सबसे पहली सप्लाई जो आपकी बनती है वो बनती है PMID की। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो आपको PMID words कहीं पे भी देखने को मिलेगा नहीं, लेकिन एक वर्ड यहाँ पे आपको सेम सेम देखने को मिलेगा जहाँ पे लिखा हुआ है MID वीबस। मैं इसको थोड़ा और बड़ा करता हूँ ताकि कुछ लोगों को प्रॉपरली दिखे। देखिए ये लिखा हुआ है MID वीबस, यानी कि MID वीबस जो है वो PMID की लाइन है और उसको हमें सर्च करना हो या हमें समझना हो तो हम ऐसा समझ सकते हैं, क्योंकि उस लाइन के अंदर देखिए यहाँ पे एक कैपेसिटर रखा है और उसको क्या किया गया है, ग्राउंड किया गया है, यानी कि इसके अंदर एक कैपेसिटर लगा के उसको ग्राउंड किया गया है। तो यहाँ पे आप हाई वोल्टेज की सप्लाई अगर यहाँ पे आपको मिल जाती है तो ये फाइव वोल्टेज का सप्लाई जो है अगर यहाँ पे मिल गया तो आपका ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन भी हो गया, आपका वीबस इन भी हो गया, इसकी कंफर्मेशन आप यहाँ से ले सकते हो। तो एक तरह का टेस्ट पॉइंट है, अगर आपको आगे सब चेक नहीं करना है, सीधा PMID पे या MID वीबस पे आप चेक कर लोगे और यहाँ पे आपको फाइव वोल्टेज मिल गया तो इसका मतलब कि आगे का आपका पूरा जो सेक्शन है वो ओके है, तभी आपका यहाँ पे सप्लाई बना है। तो पहले हम इतना बना लेते हैं MID वीबस की लाइन जो है वो कैसे काम करती है। तो यहाँ से हम देखें तो ये बी सिक्स और बी सेवन नंबर, अरे बी सिक्स और सी सिक्स सॉरी, उसके अंदर एक लगा हुआ है थाउजेंड नैनो फेराडे का कैपेसिटर और इस कैपेसिटर को किया गया है ग्राउंड, जहाँ पे लिखा है MID वीबस। तो यहाँ पे MID वीबस हमारा आउटपुट हो गया, मतलब हमारी इनपुट सप्लाई जो है वो पूरी ओके है, उसमें हम कोई डाउट नहीं कर सकते। अब उसके बाद जो हमारी सप्लाई बनती है वो हमने हमेशा देखा है कि वो एक स्विचिंग सप्लाई बनती है। तो स्विचिंग सप्लाई बनने से पहले एक यहाँ पे मैं ग्राउंड की लाइन भी आपको दिखा देता हूँ कि इसमें जो है ये वाली लाइन जो है वो पीजी ग्राउंड है, क्योंकि ये जैसा पॉजिटिव है वैसा उसका ग्राउंड मिलना भी जरूरी है। ये जो है पीजी ग्राउंड की लाइन एक्चुअल में एक ही होती है। पीजी ग्राउंड का मतलब होता है पॉजिटिव का ग्राउंड, तो ये पॉजिटिव का ग्राउंड है और ये पॉजिटिव का ग्राउंड नहीं मिलेगा तो भी आपका जो है वो फंक्शन काम नहीं करेगा। तो पहले हम उसको बना लेते हैं, तो यहाँ पे हम बना लेते हैं ए एट और ए नाइन नंबर पे जो लाइन है दोनों, वो दोनों यहाँ पे ग्राउंड की गई है। देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे जो आईसी ली है, ये आईसी का बॉटम व्यू लिया गया है, यानी कि अगर आप आईसी उठाते हो तो सर्किट के अंदर जो आपको ट्रैक मिलेंगे वो सेम टू सेम इसी तरह से मिलेंगे। आप सत्तावन जीरो तीन आईसी या five seven zero three IC अगर उठाते हो तो यहाँ पे ये दो पिनों पे आपको वीबस मिलेगा, यहाँ पे आपको एम आई डी मिलेगा, तो यहाँ पे ये दोनों पिने हैं वो ग्राउंड मिलेगी। तो ये एग्जैक्टली मैंने सेम टू सेम लिया है कि अगर आप कोई भी बोर्ड उठाते हो और यही वाले से आप कंपेरिजन करके यहाँ पे सीधा आप जो है वो सप्लाई भी चेक कर सकते हो, प्लस आपको पता भी होना चाहिए कि कौन से कोने में कौन सी सप्लाई जा रही है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग कुछ आईसी के अंदर, जैसे सीपीयू वगैरह के अंदर है, ऊपर खुरेद के वहाँ पे जंपर मारते हैं, आपको लगता है कि कौन सा रॉकेट साइंस यूज़ कर लिया, लेकिन ये लोकेशन आपको पता हो कि यहाँ पे ए थ्री और ए फोर नंबर की पिन है और यहाँ पे वी बस आ रहा है और इसका मैं डायरेक्ट जंपर लेके यूएसबी कनेक्टर पे दे दूँ तो आपको लगे कि क्या बहुत बड़ा काम किया है, लेकिन कोई बड़ा काम नहीं है। इसको यहाँ से घींचो घिसोगे आप तो इसके नीचे से यही ए थ्री और ए फोर ट्रैक ही निकलेगा, वो आपको अंदाजा लग <laughs> लग जाता है। <coughs> तो आप काम करते हो तो आपको ये सब चीज़ें पता हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने आईसी का इसके लिए ओरिजिनल व्यू लिया हुआ है ताकि आपको एग्जैक्टली कौन से लोकेशन पे कौन सी लाइन है वो आपको पता चले। खैर, तो हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसे भी हमारा एम I D V बस हो गया और एक हमने देख लिया ग्राउंड, उसके बाद की जो हमारी सप्लाई बनती है वो होता है हमेशा जो कि हमारा स्विचिंग सप्लाई होता है, यानी कि जो हमारी स्विचिंग सप्लाई निकलती है वो इस आईसी से निकलनी चाहिए। यानी कि चार्जिंग के अंदर जब हमारा वीबस इन हो जाता है तो सबसे पहले हमें देखना है एमआईडी, जो कि पीएमआईडी या एमआईडी बस है वो हमने देख लिया। उसके बाद हमें देखना होता है स्विचिंग सप्लाई। तो यहाँ पे हम देखें तो स्विचिंग सप्लाई नाम का कोई वर्ड हमें देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन अगर हमें स्विचिंग सप्लाई को फाइंड करना है तो हमेशा एक याद रखना कि बूट कैपेसिटर वहाँ पे होगा और बूट कैपेसिटर का लाइन जहाँ पे जुड़ा होगा वहाँ पे एक ना एक बक कॉइल आपको देखने को मिलेगी जो कि यहाँ पे लगी हुई है एल फोर जीरो वन टू, और ये वाली जो लाइन है वो यहाँ पे आ रही है और इसमें लिखा हुआ है एल एक्स। तो सैमसंग के सेट के अंदर आपको स्विचिंग लाइन जहाँ पे होगी वहाँ पे एल एक्स वर्ड देखने को मिलेगा। तो ये वही वाली स्विचिंग की लाइन है। तो ये सी नाइन और डी नाइन नंबर से जो है हमारी स्विचिंग सप्लाई जो है वो आउट हो रही है। ये लाइन आउट होके एक कैपेसिटर के अंदर जा रही है और ये कैपेसिटर में से ये लाइन वापस जा रही है सी एट नंबर पे, जहाँ पे लिखा हुआ है बूट, यानी कि बूट स्ट्रैप कैपेसिटर, जो हम आगे भी देख चुके हैं। ये सब सेट के अंदर आपको ये वाला जो लाइन है वो देखने को हंड्रेड परसेंट मिलेगा, जो अभी के सेट है उसमें, पहले की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे ये एल एक्स की लाइन जो है वो सी नाइन और डी नाइन नंबर से निकली है और उसके अंदर से एक लाइन वापस गई है कैपेसिटर में से होके, यानी बूट कैपेसिटर में से होके, और ये सी एट पे वापस गई है। तो पहले हम इसको बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको बना लेते हैं कि ये जो हमारी एल एक्स सप्लाई है जो सी नाइन और डी नाइन नंबर से निकली है और उसके अंदर से एक कैपेसिटर लगा के उस लाइन को आगे दिया गया है कौन से नंबर पे, सी एट पे, जहाँ पे लिखा हुआ है बूट। तो इतनी लाइन हमने समझ ली। अब इसके आगे की स्टोरी समझते हैं कि क्या है इसमें। तो यहाँ से हम देखें तो <clears throat> ये सप्लाई जो है हमारी एल एक्स सप्लाई वो आउट हो गई, यहाँ से ये बूट कैप में भी चली गई। उसके बाद ये जो सप्लाई है वो जा रही है एक बक कॉयल के अंदर, और बक कॉयल के अंदर एक रजिस्टर रखा गया है, एक कैपेसिटर रखा गया है और इसको यहाँ पे ग्राउंड किया गया है। और ये लाइन जो है ये भी कैपेसिटर लगा के इसको ग्राउंड कर दिया है, यानी कि ये लाइन आगे कहीं भी नहीं जा रही है, लेकिन ये लाइन में से एक लाइन वापस आ रही है और ये वी सिस्टम बन के जा रही है, जो कि हमने आगे भी देखा था कि जो चार्जिंग कराने के लिए आ रही है। तो यहाँ पे हम देखेंगे दोस्तों कोई वीपीएच पावर बना के आगे लाइन नहीं दी गई है, क्योंकि इसके आगे के हमने जो सर्किट देखी थी उसके अंदर हमने एक चीज़ देखी थी कि यहाँ से जो सप्लाई निकलती है वो वीपीएच पावर बन के पूरे फ़ोन के लोड पे जाती है, लेकिन यहाँ पे कोई ऐसी स्टोरी नहीं है, यहाँ पे पूरा मसला अलग है। तो यहाँ पे इसका मसला अलग करने की वजह क्या है उसको हम समझ लेते हैं, क्योंकि ये फ़ोन जो है यानी कि जो J seven hundred J seven जिसको हम कहते हैं, ये फ़ोन के अंदर एक रिमूवेबल बैटरी का यूज़ किया गया है, यानी कि यूज़र जो है इसकी बैटरी को निकाल सकता है। तो यहाँ पे वीपीएच बनाने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि डीसी टू डीसी मॉसफेट इसमें यूज़ किया गया है, लेकिन कंपनी ने उसका कोई बेनिफिट नहीं लिया है, उसको ऐसे ही छोड़ दिया है। तो यहाँ से जो आपकी सप्लाई निकलेगी वो वापस सिस्टम वोल्टेज बन के यहाँ से वापस आएगी, जो कि आपके चार्जिंग कराने के लिए निकलेगी। तो दोस्तों यहाँ तक की जो स्टोरी हम देखें तो आगे और यहाँ मतलब जो आगे हमने डायग्राम देखे उसके साथ बिल्कुल मैच खाता है, उसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मतलब एम टी के का देखे, क्वालकॉम का देखे, सैमसंग का देखे, ये सारा सिस्टम ऑलमोस्ट सेम है। पहले हम इतना बना लेते हैं, फिर बाकी की बात हम बाद में करते हैं। तो दोस्तों यहाँ से जो ये हमारी लाइन निकली थी जो कि एल एक्स वोल्टेज है, जो कि जिसको हम स्विचिंग सप्लाई बोलते हैं, ये स्विचिंग सप्लाई यहाँ से आउटपुट निकली। उसके अंदर हमने देखा कि एक रजिस्टर लगा है, एक कैपेसिटर लगा के उसको ग्राउंड किया है, और फिर उसके अंदर लगी है एक बक कॉयल, और बक कॉयल के बाद एक लगा है कैपेसिटर, और ये लाइन जो है इसमें से एक लाइन वापस निकलती है और वो सिस्टम वोल्टेज बन के जी नाइन और एच नाइन ये दो पिन पे यहाँ पे वापस आ रही है। तो यहाँ तक की कहानी हमने समझ ली। अब इसको मैं थोड़ा आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए इसमें क्या है कि यहाँ से वीपीएच सप्लाई जो है वो बन के बाहर नहीं निकल रही है। क्यों नहीं निकल रही है? क्योंकि यहाँ पे वीपीएच का यूज़ नहीं किया गया है, क्योंकि ये एक रिमूवेबल बैटरी है, तो इसमें बैटरी का वीबैट सप्लाई ही हर जगह पे जाएगा। यानी कि यहाँ से चार्जिंग करके जो आउटपुट निकलेगा वो वापस इस आईसी को दिया गया है सिस्टम वोल्टेज बना के, जो यहाँ से चार्ज आउट बन के निकलेगा और ये बैटरी कनेक्टर तक तक जाएगा। ये देखिए ये वी बैट लिखा हुआ है, तो ये चार्ज आउट बन के ये we we bat तक जाएगा। लेकिन ये स्टोरी जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर समझेंगे। ये वीडियो जो है वो मैं यहाँ पे एंड कर रहा हूँ, यानी कि यहाँ पे इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं यहाँ पे एंड कर रहा हूँ। बस आपको सिर्फ इतना देखना है कि जो जितनी पिनें मैंने आपको समझाई है अभी तक वो ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन डिफरेंस क्या आएगा वो मैं समझाता हूँ कि इसके आगे का जब हम देखेंगे, यानी कि इसकी जो कंट्रोलिंग पिनें हैं, क्योंकि हमने पहले से देखा है कि एक जो रास्ता होता है वो चार्जिंग कनेक्टर से लेके आईसी तक का होता है, दूसरा रास्ता जो होता है वो बैटरी तक का होता है, ठीक है। यानी कि ये इनपुट हो गया, ये आउटपुट हो गया, लेकिन डिफरेंस आता है कहाँ पे, कंट्रोलिंग सर्किट के अंदर। क्योंकि ये सारी चीज़ें तो है, आप आईफोन तक सब में सेम देखने को मिलेगी, इसमें कोई डिफरेंस देखने को मिलेगा नहीं। यानी कि आपका यूएसबी इन होगा और आपका स्विचिंग सप्लाई आउट होगा जो बैटरी तक पहुंचेगा। यहाँ तक कि सबकी जो डिज़ाइन है वो सेम टू सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है, क्योंकि ये मेन डिज़ाइन है। लेकिन फ़र्क कहाँ पर पड़ता है आपका कंट्रोलिंग सर्किट के अंदर। यहाँ पे आपको कंट्रोलिंग सर्किट के अंदर कुछ अलग अलग नाम जो है वो देखने को मिलेंगे। तो आने वाले जो वीडियो है उसके अंदर ये सारी चीज़ें तो मैं आपको one by one one by, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी पिनें हैं तो हो सकता है कि इसमें दो या तीन पार्ट और भी बनेंगे, लेकिन ये जितने भी पार्ट बनेंगे इसमें आपको मैं पूरा इस आईसी का जितना भी पिन है उसकी सारी जो डिस्क्रिप्शन है वो मैं आपको दे दूंगा। ये सारी पिने का कॉन्फ़िगरेशन क्या है, ये कैसे काम करती है, कौन सी चीज़ें क्या है, ये सारी चीज़ों के लिए हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे। दोस्तों एक छोटी सी चीज़ आपको एक बतानी थी और कि आप लोगों ने जो बीक्यू वाला जो मैंने पच्चीस छः सौ एक का वीडियो डाला था वो आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया और सब बहुत सारी कमेंट की और बहुत ही खुशी हुई मुझे कि आप लोगों को इतना अच्छा लग रहा है। तो मैं आगे भी और भी देता रहूँगा, लेकिन आपका भी मुझे सपोर्ट चाहिए, क्योंकि मैं आपको जो चाहिए वो देने को तैयार हूँ, लेकिन आप भी मुझे सपोर्ट करिए, जितना हो सके उतना लाइक और कमेंट करिए। और इसके अंदर एक चीज़ छोटी सी आपकी मुझे हेल्प की ये ज़रूरत थी कि आप अपने दोस्तों में कम से कम दो पाँच दोस्तों में या कोई ग्रुप में आप मेरा जो यूट्यूब चैनल है उसको थोड़ा आप शेयर करिए, तो मुझे हिम्मत मिलेगी। हो सकता है मैं आगे इसमें और भी डालूंगा, आपको जो जितना मेरा व्यूअर्स बढ़ेगा तो उतना मुझे भी कॉन्फिडेंस आएगा कि नहीं चलो मुझे आगे और भी डालना है। तो मुझे आपकी ये छोटी सी हेल्प की ज़रूरत है। तो मुझे यकीन है कि आप लोग मेरी हेल्प कर ही रहे हो। बहुत सारे लोग जो है वो अलग अलग ग्रुप के अंदर या फेसबुक पे या कई कई जगहों पे वो लोग जो मेरे वीडियोस या मेरी चैनल जो है उनको वो पोस्ट करते हैं या फॉरवर्ड करते हैं, तो मुझे वो उन लोगों का मैं धन्यवाद करता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। और आगे भी आप लोग मुझे इसी तरह से हेल्प करते रहिए। बाकी मैं बैठा हूँ आपको ये सब गाइड करने के लिए। तो दोस्तों ये वीडियो मैं यहाँ पे एंड करता हूँ, मिलता है नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय सभी को।